हेलो दोस्तों, welcome to my channel. Friends, आज के हम वीडियो पे देखने वाले हैं इस लेसन में mensuration अर्थात क्षेत्रमिति के बारे में। इस पे जो भी बेस्ड फार्मूलाज होंगे उनको हम ट्रिकी बेस पे मतलब तरीके से देखेंगे, ठीक है। सारे के सारे फार्मूलाज, रेक्टेंगल, ट्रायंगल, ठीक है, जो भी टू डी थ्री डी जो भी हमारे फार्मूलाज होते हैं सभी देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं आयत से, ठीक है। दोस्तों आयत क्या होता है? आयत एक चतुर्भुज बॉडी होती है, ठीक है। इसमें दोस्तों ये एक टू डी होता है हमारा, ठीक है, मतलब टू डायमेंशनल बॉडी होती है, ठीक है, जिसमें कि एक लंबाई होती है और एक चौड़ाई होती है, ठीक है। लंबाई को हम दोस्तों एल से डिनोट करते हैं और चौड़ाई को बी से, ओके। ना दोस्तों इस आयत का अगर हमें कोई कहे कि आप एरिया फाइंड करिए तो एरिया क्या होगा? तो दोस्तों जो एरिया होता है आयत का वो होता है इस लंबाई का गुना चौड़ाई, ठीक है, यानी कि एल इंटू बी जो होगा हमारा आयत का एरिया होगा, ठीक है। अब दोस्तों हमसे कोई पूछे कि आयत का पेरीमीटर क्या होता है, परिमाप क्या होता है, तो दोस्तों आयत का परिमाप क्या होता है, हम जब मान लेते हैं इस बिंदु से चलना शुरू करते हैं तो हम जब इस पूरे आयत में घूम के वापस इसी बिंदु में आते हैं तो हम जो ये पूरी दूरी तय करते हैं उसको हम इसका परिमाप कहेंगे, ठीक है। अर्थात एक यहाँ पे हम टू एल प्लस बी जो होगा हमारा आयत का परिमाप होगा, ठीक है। अब दोस्तों इसमें हमें दिख रहा है कि ये एक डायगोनल है, ठीक है, डायगोनल मतलब विकर्ण इसका, ठीक है। तो आयत का विकर्ण क्या होता है? तो दोस्तों आयत का विकर्ण होता है, चूँकि हम यहाँ क्लियरली देख सकते हैं दोस्तों, एक समकोण यहाँ होगा, एक समकोण यहाँ होगा, एक समकोण यहाँ होगा, एक समकोण यहाँ होगा, ठीक है। आयत में हम अंदर दो विकर्ण ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है, इसमें चार समकोण होते हैं, ठीक। तो दोस्तों चूंकि ये एक पूरा समकोण है, ठीक है, और समकोण त्रिभुज में हम जानते हैं कि अगर हमें कर्ण अर्थात इस डायगोनल को निकालना है तो डी इज इक्वल टू होगा अंडर रूट अगली जो दो भुजाएं हैं इनका स्क्वायर का ऐड, ठीक है, यानी कि एल स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, ओके। अगले क्वेश्चन में आते हैं दोस्तों, मतलब अगला जो हमारा है वो है हमारा घनाभ, ठीक है, अर्थात क्यूबॉइड। क्यूबॉइड क्या होता है? आयत की जो थ्री डी बॉडी होती है, ठीक है, इस आयत की जो थ्री डी बॉडी होती है वो होती है क्यूबॉइड, ठीक है। इसमें दोस्तों एक हाइट और हम जोड़ देते हैं, जैसे कि एक कमरा, ठीक है, या जो आयत का सबसे अच्छा एग्जाम्पल होता है वो होता है हमारा एक श्यामपट्ट यानी कि ब्लैक बोर्ड, ठीक है, और इसका कोई भी कमरा, ठीक। तो घनाभ क्या होता है, इसमें एक लंबाई होती है, एक चौड़ाई होती है और एक ऊंचाई होती है, एक थ्री डी बॉडी होती है, ठीक है। तो दोस्तों जब भी हम किसी थ्री डी बॉडी की बात करेंगे तो उसमें हम curve surface area, total surface area, volume, इन सब चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। टू डी में हम देखते हैं कि हमें एरिया, पेरीमीटर और डायगोनल फाइंड करते हैं, ठीक है, लेकिन थ्री डी में हम यहाँ वॉल्यूम फाइंड करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे इसका कर्व सरफेस एरिया क्या होगा। तो दोस्तों जो घनाभ होता है इसका कर्व सरफेस एरिया क्या होता है, जो आयत का परिमाप होता है उसमें अगर हम हाइट से गुणा कर दें तो वही होता है हमारा, मतलब ये पूरा, ओके, ये पूरा मल्टीप्लाई ये हाइट, ठीक है, यानी two L plus B multiply H, ठीक। अब इसका टोटल सरफेस एरिया क्या होगा? टोटल सरफेस एरिया दोस्तों इसका ये होता है कि हम देखते हैं इसमें कि इसका सबका एरिया क्या क्या होगा। तो दोस्तों सबसे पहले इसमें देखते हैं कि इसका एरिया क्या होगा, एल इंटू एच होगा, ठीक है, एल इंटू एच होगा, ओके। सिमिलरली इसका होगा बी इंटू एच, ऊपर वाले का भी क्या होगा, एल एच, ठीक है, फिर ये बी और ये एल, तो एल बी। तो हम ऐसे देखते हैं कि एक हमारा हो गया एल एच बी एच, ठीक है, L B L H B H L B, ठीक है। तो दोस्तों हम जब इन सबको जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा हमारा two L H plus B H plus L B, हमारा इसका एरिया हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों इसका वॉल्यूम क्या होगा, इसका वॉल्यूम जो होगा दोस्तों L into B into H होगा, ठीक है। अब दोस्तों हमसे इसका डायगोनल पूछे तो डायगोनल क्या होगा इसका, डायगोनल, डायगोनल जो होगा दोस्तों इसका D is equal to under root L square plus B square plus H square, ठीक है। आते हैं दोस्तों नेक्स्ट हमारे एक और टू डी फिगर, मतलब टू डी बॉडी पे, वो होता है दोस्तों हमारा स्क्वायर। स्क्वायर क्या होता है, स्क्वायर भी एक प्रकार का आयत की ही तरह होता है, ठीक है। हम उसे आयत से ही रिलेट करके देखेंगे कि मान लेते हैं, वैसे तो स्क्वायर में सारी साइड इक्वल होती हैं, ठीक है, ये सभी साइड इक्वल होंगी, लेकिन मान लेते हैं कि ये हमारी लंबाई है, ये हमारी चौड़ाई है, ठीक है, और ये एल है, ये बी है, ठीक है। चूँकि ये सभी बराबर हैं तो L is equal to B होगा और हम इन सबको कंसिडर करके चल रहे हैं ए, ठीक है। तो इसका एरिया क्या होगा, जैसे कि आयत में होता था L into B, L into B यानी कि ए इंटू ए यानी कि ए का स्क्वायर, ठीक है। सिमिलरली इसका पेरीमीटर क्या होगा, पेरीमीटर जैसे कि आयत का टू एल प्लस बी, तो सिमिलरली इसका A plus A into two यानी कि टू टू ज़ा फोर ए इसका पेरीमीटर होगा, ठीक है। इसका जो डायगोनल होगा वो क्या होगा, इसका डायगोनल जो होगा दोस्तों वो होगा रूट टू इंटू ए, ठीक है। अब हम आयत से आते हैं, सॉरी वर्ग से आते हैं उसकी थ्री डी बॉडी पे, ठीक है। वर्ग की जो थ्री डी बॉडी होती है वो होती है क्यूब, ठीक, अर्थात घन, ठीक है। तो दोस्तों सिमिलरली जैसा कि हमारा घनाभ था वैसा ही हमारा घन है, बस अंतर सिर्फ इतना है कि इसमें भी सभी बॉडी बराबर होंगी, अर्थात ये सभी बराबर होंगे, ठीक है। तो इस जो घन है उसका कर्व सरफेस एरिया हो जाएगा हमारा फोर ए का स्क्वायर, ठीक है, हाइट का मल्टीप्लाई कर दिया अपन ने। कर्व सरफेस एरिया हमेशा पेरीमीटर का मल्टीप्लाई बाई हाइट होता है, ठीक है। टोटल सरफेस एरिया क्या होगा, टोटल सरफेस एरिया दोस्तों ये ज-, इसका जो है वो होगा सिक्स ए का स्क्वायर, ठीक है। सिमिलरली इसका वॉल्यूम क्या होगा, ए का क्यूब होगा, ठीक है, और डायगोनल जो होगा वो होगा रूट थ्री मल्टीप्लाई ए, ठीक। आते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट बात पे। नेक्स्ट है हमारा टू डी बॉडी वृत्त। दोस्तों वृत्त क्या होता है, वृत्त दोस्तों एक त्रिज्या होती है, ठीक है, एक केंद्रक होता है, इस त्रिज्या को मानकर बनाया गया एक पूरा गोल, ठीक है, वृत्त कहलाता है, ठीक। वृत्त जो होता है दोस्तों टू डी बॉडी होती है, तो इसका एरिया होगा, एरिया होता है इसका दोस्तों पाई आर स्क्वायर, ठीक, पेरीमीटर होगा, पेरीमीटर या फिर हम हम उसे सरकमफेरेंस भी कहते हैं, ये होगा टू पाई आर, और इसका डायगोनल जो होगा या फिर डायमीटर जो होगा वो होगा टू are, ठीक है। अब दोस्तों इस वृत्त की थ्री डी बॉडी क्या होती है, वृत्त से जब हम थ्री डी बॉडी में आते हैं तो ये होता है हमारा सिलेंडर, ठीक है। तो दोस्तों सिलेंडर में हम देखते हैं, जैसा कि हमने वृत्त में देखा था, ठीक है, सिलेंडर थ्री डी है तो उसका कर्व सरफेस एरिया होगा, कर्व सरफेस एरिया होगा तो वृत्त के पेरीमीटर जो भी होगा, क्योंकि ये वृत्त की थ्री डी बॉडी है तो उसमें हाइट का मल्टीप्लाई कर देंगे, उसका कर्व सरफेस एरिया जाएगा, अर्थात two pi R H curve surface area होगा, ठीक है, सिलेंडर का। टोटल सरफेस एरिया क्या होगा, टोटल सरफेस एरिया होगा friends two pi R perimeter, okay, और आर प्लस एच, ठीक है, चूँकि एक ही गोला ऐड हो गया, हाँ सॉरी एक ये सर्कल ऐड हो गया और एक हाइट ऐड हो गई, ठीक है, आर प्लस एच। सिमिलरली इसका वॉल्यूम क्या होगा, इसका वॉल्यूम होगा दोस्तों पाई, और चूँकि दो आर है इसलिए आर स्क्वायर इंटू एच, ठीक। अगला जो है वो है हमारा कोन, ठीक है, कोन अर्थात शंकु क्या होता है दोस्तों, एक जो जिसमें कि हम जैसे कि एक आइसक्रीम की कोन होती है, ठीक है, पोंगली, उसको हम वैसे जो एक संरचना होती है उसे हम कोन कहते हैं, ठीक है। ये भी दोस्तों एक थ्री डी बॉडी होती है, ठीक है, इसमें एक सर्कल होता है, ठीक है, दो उसकी स्लैंट हाइट होती हैं ये, और एक उसकी हाइट होती है, ठीक है। अब दोस्तों इसका कर्व सरफेस एरिया कैसे निकालते हैं, तो दोस्त ये हो गया, इसमें एक तो अर्धगोला हम कंसिडर करके चलते हैं ये, ठीक है, तो अर्धगोला क्या हो गया, पाई आर उसका एरिया हो गया, ठीक है, और ये स्लैंट हाइट इसका मल्टीप्लाई पाई आर एल, ठीक है, ये इसका कर्व सरफेस एरिया होगा। Total surface area of cone क्या होता है, तो दोस्तों ये होता है pi R L plus R, ठीक। सिमिलरली वॉल्यूम क्या होता है इसका कोन का, ये होता है one by three pi R square, ठीक है, और एच, ओके। मतलब अब वॉल्यूम कैसे निकालेंगे, हम इस, इस पूरी संरचना को पकड़ेंगे, ठीक है, और इसे घुमा देंगे किसी भी साइड, तो हमारा वॉल्यूम निकल आएगा, ठीक है। अब ये स्लैंट हाइट है, स्लैंट हाइट कैसे निकालते हैं, सो फ्रेंड्स हम इस स्लैंट हाइट में निकालने के लिए इसको कर देंगे अंडर रूट, चूँकि ये स्लैंट हाइट है, कुछ इस तरह की संरचना होगी ये, ठीक है, ये समकोण होगा, तो ये हो जाएगा दोस्तों L equal to under root R square plus H square, okay. Next है हमारा गोला अर्थात स्फीयर, ठीक है। स्फीयर क्या होता है दोस्तों, जैसा कि सर्किल होता है वैसे ही संरचना होती है, परंतु ये अंदर से खोखला नहीं होता, पूरा भरा हुआ होता है, जैसे कि गेंद, ठीक है, गेंद एक मतलब पूरी फुल बॉडी होती है, ठीक है, सब तरफ से पैक, ठीक है। तो इसका कर्व सरफेस एरिया निकालेंगे दोस्त, कर्व सरफेस एरिया इसका क्या होगा, कौन स्फीयर का curve surface area is equal to, ठीक, फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। कैसे? जब हम कहीं दो गोला को मिलाएंगे तब हमें, सॉरी, जब हम दो कोई सर्किल मिलाएंगे तब एक हमें गोला मिलेगा, ठीक है। तो एक ये हो गया मतलब पाई आर, ऐसे चार पाई आर होंगे जब हमारा ये बनता है, ठीक है, गोला। इसका टोटल सरफेस एरिया क्या होगा? टोटल सरफेस एरिया दोस्तों इसका होता है सिमिलरली वही फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। इसका total surface area, curve surface area दोनों एक ही चीज़ होती है। वॉल्यूम क्या होता है? वॉल्यूम होता है दोस्तों इसका चार बटा तीन पाई आर क्यूब, ठीक, इसका वॉल्यूम होता है। अब नेक्स्ट आता है दोस्तों अर्धगोला। अर्धगोला जो है वो गोले का लगभग आधा मान लो, ठीक है, आधा होता है। तो उसका कर्व सरफेस एरिया क्या होगा? टू पाई आर स्क्वायर, ठीक है। और वॉल्यूम क्या होगा? Two by three pi r cube, ठीक। अब दोस्तों और भी हमारे कुछ बॉडी बची हुई हैं जिनमें कि हमारा त्रिभुज रह गया है और चतुर्भुज रह गए हैं कुछ, ठीक है। तो दोस्तों आते हैं त्रिभुज पे। त्रिभुज दोस्तों तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है। एक जिसकी सारी भुजाएं बराबर होती हैं, दूसरा जिसमें कोई दो भुजाएं बराबर हों, तीसरा जिसमें सभी भुजाएं भिन्न भिन्न हों, ठीक है। इसे हम समबाहु अर्थात इक्विलेटरल ट्रायंगल कहते हैं, इसे हम समद्विबाहु अर्थात आइसोलेट आइसोस्केल ट्रायंगल कहते हैं, और इसे हम स्केलर ट्रायंगल अर्थात विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं, ठीक है। अब दोस्तों हम देख लेते हैं पारी बारी इनका एरिया कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो एरिया फाइंड करने के लिए इसका एरिया क्या होता है? Root three by four A का स्क्वायर, ठीक है। और इसमें जो हाइट अगर हमको निकालनी हो इसमें, ठीक है, हाइट निकालनी हो तो हाइट बराबर होता है root three by two A, ठीक। और पेरीमीटर निकालना हो तो पेरीमीटर वही यहाँ से शुरू करेंगे, पूरा घूमेंगे तो ए मल्टीप्लाई थ्री, ठीक है, ए। दूसरा जो त्रिभुज होता है दोस्तों, ये तो हमारा था समबाहु, ठीक, अर्थात इक्विलेटरल ट्रायंगल, ठीक है। दूसरा है आइसोस्केल ट्रायंगल, ठीक है, समद्विबाहु, इसकी दो भुजाएं बराबर हों तो ये कैसे फाइंड आउट करेंगे? ए बराबर बी बाई फोर, ठीक है, ये इसका फॉर्मूला होता है four A square minus B square, ठीक है। सिमिलरली इसमें एच कैसे निकालेंगे, तो इसका और भी हाफ, ठीक है, one by two under root four A square minus B square, इसका हाइट का हो गया। और पेरीमीटर कैसे होगा, two of A plus B, ठीक है। ए क्या था, जो हमारी बराबर भुजाएं हैं वो, और जो विषम भुजा है वो बी, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों विषमबाहु, ठीक, अर्थात स्केलर ट्रायंगल, इसका फॉर्मूला क्या होता है एरिया निकालने का, area is equal to under root S, S minus A, S minus B, S minus C, ठीक है। दोस्तों ये जो फॉर्मूला होता है हम इसमें और इसमें दोनों त्रिभुज में भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और एस कैसे निकालते हैं, A plus B plus C by two करके, ठीक है। ओके दोस्तों, अब हम आते हैं बचे हुए कुछ चतुर्भुज पे। हमने कुछ चतुर्भुज देख लिए थे, जैसे कि आयत हम देख चुके हैं, ओके, आयत के साथ साथ हम वर्ग भी देख चुके हैं, ठीक है। अब हम देखेंगे रोम्बस, ठीक है, पैरेललोग्राम, ट्रेपेजियम, ठीक है, इन सब के बारे में। तो चलिए, तो दोस्तों चतुर्भुज में हमारा रह गया है समानांतर चतुर्भुज, ठीक है, उसके साथ साथ समचतुर्भुज और समलंब चतुर्भुज, ठीक है। समानांतर चतुर्भुज जो होता है दोस्तों हम इसे पैरेललोग्राम कहते हैं, ठीक है। इसमें आमने सामने की ये जो भुजाएं होती हैं ये बराबर होती हैं, ठीक है। दोस्तों इसका एरिया कैसे फाइंड आउट करते हैं हम, जैसे कि आयत का एरिया होता है और वैसे ही इसका एरिया होता है। तो ये एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि आयत जो है थोड़ा तिरछा करके हम रख दिए हैं, ठीक है, A multiply B, okay. Similarly इसका पेरीमीटर क्या होगा, जो आयत का होगा वही होगा, टू ए प्लस बी, ठीक। नेक्स्ट है दोस्तों ये, ये क्या है हमारा सम चतुर्भुज, ठीक है। सम चतुर्भुज जो है हम उसे कह सकते हैं जैसा कि वर्ग वैसा ही ये होता है, ठीक है। इसमें ये जो है थोड़ा तिरछा करके समझ लो आप, ये हम वर्ग को रख दिए हैं, ठीक है। ये होता है हमारा समानांतर, ठीक है, और ये हो गया सम, ये उसकी कुछ डायगोनल्स हो गए, ठीक है, diagonal D one D two sorry, okay. अब एरिया क्या होगा इसका, एरिया जो होता है दोस्तों समचतुर्भुज का वो होता है half of D one multiply D two, ठीक। पेरीमीटर क्या होगा, ये भुजाएं हैं ए मान लेते हैं, तो इनका चारों जब घूमेंगे हम जो वर्ग का पेरीमीटर होगा वही इनका होगा, यानी कि फोर ए का स्क्वायर, ठीक है। साइड्स कैसे निकालेंगे हम इसकी, तो साइड जो होगी S is equal to root D one का स्क्वायर प्लस डी टू का square multiply one by two, ठीक है। दोस्तों अब हम देखते हैं कि रिश्ता क्या क्या होता है, मतलब रिलेशनशिप क्या होता है ए और डी वन, मतलब विकर्ण और भुजा के बीच में। तो दोस्तों जो रिलेशनशिप होता है वो होता है four A square is equal to D one का स्क्वायर प्लस डी टू का स्क्वायर, ठीक है। नेक्स्ट बात में आते हैं, नेक्स्ट है हमारा ट्रेपेजियम। ट्रेपेजियम मतलब समलंब, ठीक है। तो इसमें क्या होता है दोस्तों, ये एक हाइट होती है, ठीक है। इसमें सभी भुजाएं अलग अलग होती हैं, ए बी सी डी, सभी विभिन्न विभिन्न नाम माप की होती हैं, ठीक है। इसका एरिया कैसे निकालते हैं, इसका एरिया होता है एक बटे दो मल्टीप्लाई हाइट मल्टीप्लाई जो समानांतर भुजाएं हैं इनका सम, ठीक है, sum of parallel side by ये हो गई, ठीक है, सॉरी ए और सी, ठीक। पैरेलल साइड क्या है, सम ए और सी का जो सम होगा, ठीक है, अर्थात इसका एरिया कैसे निकालेंगे, एक बटे दो height sum of parallel side, ठीक है। और पेरीमीटर कैसे आएगा, A plus B plus C plus D. I hope दोस्तों आप इसको समझ पाए होंगे। ये पूरे हमारे लगभग सभी थ्री डी और टू डी क्षेत्रमिति अर्थात mensuration के फॉर्मूलाज थे, ठीक है। हमने इन्हें कुछ को ट्रिकी बेस पे देखा जो ट्रिक से अवेलेबल थे, जिनको हम ट्रिक से नहीं कर सकते थे उन्हें हमने नॉर्मल वे में देखा, ठीक है दोस्तों। Thank you very much, I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Have a nice day.